Tasty and healthy खिली खिली साबूदाने की खिचड़ी की आसान रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ लिया मैंने कढ़ाई कढ़ाई में लिया है मैंने वन टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल। जैसे ही तेल गर्म हुआ इसमें मैंने डाला है राई, साथ ही साथ डाला है मैंने करी पत्ता। उसके बाद मैंने डाला है दो मिर्चियाँ जिसको मैंने हाथ से तोड़ के डाली और अब मैंने यहाँ प्याज डाला है जिसको कि मैंने चॉप करके रखा था। अब इसको हम भुनेंगे। थोड़ी देर बाद इसमें हम कटे हुए आलू डालने वाले हैं। आप चाहें तो इसमें मनपसंद दूसरी हरी सब्जियां भी आप मिक्स कर सकते हैं। अब इसको हम सौटे करेंगे और इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और फिर से इसको हम मिलाएंगे। तो दोस्तों, आपकी जो प्रॉब्लम होती है ना साबूदाने की खिचड़ी एकदम चिपक सी जाती, तो आज वो प्रॉब्लम मैं सॉल्व करने के लिए आई हूँ। अब यहाँ डाला है मैंने टमाटर, ये टोटली ऑप्शनल, आप यदि व्रत में बना रहे हैं तो आप टमाटर का प्रयोग ना करें और वैसे इसे आप इवनिंग स्नैक्स में भी खा सकते हैं। अब इसको हम ढक कर पकने के लिए छोड़ देंगे। जब टमाटर जब तक हमारे गलते हैं तो ये देखिए sabudana, साबूदाने को मैंने धोकर अच्छी तरीके से पानी में भिगो कर रख दिया था, रात भर के लिए रखा है और साबूदाने का एक एक दाना खिला खिला सा है। अब इस साबूदाने को जिसको कि मैंने सोक करके रखा था ओवरनाइट, मैंने अपनी सब्जियों में मिक्स कर दिया है। तो इस तरह से आप यदि sabudana ओवरनाइट सोक करेंगे, हाँ एक बात ज़रूर ध्यान दें कि पानी की मात्रा ज़्यादा ना डालें, उतना ही पानी डालें जिसमें कि sabudana अच्छे तरीके से भीग जाए। और इसे ओवरनाइट सोक करना ज़रूरी है, तभी हमारा sabudana अच्छे तरीके से फूल पाएगा और फ्लफ़ी बनेगा। अब इसको ढककर मैंने दो मिनट के लिए पकने के लिए यूं ही छोड़ दिया। ये देखिए हमारा एक एक दाना खिला खिला सा बना है और कोई भी इसमें चिपचिपाहट सी नहीं है। फ्लेम को करा है मैंने अब स्विच ऑफ और इसके ऊपर मैंने अब डाल दिया है आधा नींबू का रस। इससे इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है और आप चाहें तो इसको मूंगफली के दाने के साथ भी गार्निश कर सकते हैं। रेसिपी यदि पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।